Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर आपका 25 हो जाएगा, जो कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन हम पढ़ रहे हैं, ठीक है। इससे पहले लॉन्ग आंसर टाइप सभी हमने एक एक करके डिस्कस कर लिया है, एक से आठ यूनिट तक का, ठीक है। एक यूनिट से आठ यूनिट तक का सभी हमने डिस्कस कर लिया है। अब हम बात करेंगे आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की, ठीक है। तो क्या हो गया, चलिए बैठ गई। क्वेश्चन नंबर आपका 25 है, ठीक है। कौन सा है, 25। तो अब तक हमने एक से लेकर 24 तक जितने भी आपके शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, ठीक है, वन टू ट्वेंटी फोर, ठीक है, short answer type question discuss कर लिया है, ठीक है। आपका Chemistry का पोर्शन है और आपका bsc 2nd semester क्या है, मक्खी बहुत, सेकेंड सेमेस्टर की बात कर रहे हैं। मक्खी के बैठने से ये सब उल्टा सीधा हो जाता है, ठीक है। चलिए हम बात करते हैं क्वेश्चन की। पूछ रहा है कि क्या पूछ रहा है, आगे बढ़ गया, ठीक है। तो ये आ गया आपका प्रोफ्लेविन, ठीक है। क्या है आपका प्रोफ्लेविन, जो कि आपका एक प्रकार का ड्रग है या दवा है, मेडिसिन है। प्रोफ्लेविन एंटीसेप्टिक पर टिप्पणी लिखी है, ठीक है। प्रोफ्लेविन क्या है आपका, एक प्रकार का एंटीसेप्टिक है, ठीक है, जिसके बारे में क्या करना है आपको, टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। क्या करना है, टिप्पणी आपको लिखनी है, ठीक है। एंटीसेप्टिक मतलब जैसे कहीं आपके चोट लग जाए या छोटा मोटा इन्फेक्शन आपको हो जाता है, ठीक है, कान में हो गया आपके, या चर्म रोग जैसे कहते हैं, या मुंह में आपका किसी प्रकार का छोटा मोटा इन्फेक्शन हो जाता है, तो उनमें इस प्रकार की दवाइयों का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, एंटीसेप्टिक, ठीक। चलिए, प्रोफ्लेविन क्या है, एक प्रकार का आपका ड्रग है, तो नाम याद रखना है। इसका रासायनिक सूत्र क्या याद रखना है आपको, केमिकल फार्मूला। केमिकल फार्मूला कुछ इस तरह से है। नाम क्या है, three comma six di amino acryl acridine sulphate dihydrate. क्या है, three comma six di amino acridine और आपका सल्फेट डाईहाइड्रेट, ठीक है। तो इधर आपका लिखा है सल्फेट डाईहाइड्रेट, ठीक है, ये आपका सल्फेट ग्रुप हो जाएगा, ये डाईहाइड्रेट यानी कि दो आपके एच टू ओ है, इसलिए क्या हो जाएगा डाईहाइड्रेट, ठीक है। तो सल्फेट डाईहाइड्रेट आपका पीछे जो ग्रुप लगा हुआ है इसके साथ में वो हो जाएगा। बाकी इसका नाम क्या है, थ्री कॉमा सिक्स। अब थ्री कॉमा सिक्स क्या है, डाई अमाइनो, ठीक है। तो एक अमाइनो ग्रुप ये लगा हुआ है थ्री पोजीशन पे, एक अमाइनो लगा हुआ है आपका सिक्स कार्बन पे, ठीक है। तो हो जाएगा थ्री कॉमा सिक्स डाई अमाइनो और बाकी नाम क्या हो जाएगा, एक्रिलीन, ठीक है। क्या है आपका ये, एक्रिलीन है, ठीक है। और बाकी पीछे क्या लगा हुआ आपका सल्फेट डाईहाइड्रेट, ठीक है। तो ये नाम हो जाएगा इसका three six di amino acrolein sulphate dihydrate, ठीक है। पोजीशन आपको याद रखना है कि जो आपका एन एच टू ग्रुप लगा है वो कौन कौन से कार्बन पे लगा हुआ है, ठीक है। नंबरिंग आप यहाँ से स्टार्ट करोगे वन टू थ्री फोर फिर आप आ जाओगे five six seven eight nine, ठीक है, टेन। तो ये आपका सिक्स नंबर पे और एक आपका थर्ड नंबर पे, ठीक है। तो सिक्स और थर्ड नंबर पे आपको क्या मिलेगा, अमीन ग्रुप मिलेगा, ठीक है। इसलिए क्या हो जाएगा three comma six di amino acrolein, ठीक है। ये जो नाइट्रोजन लगा हुआ है इसकी वजह से क्या हो जाएगा, ये एक्रिलिन एक प्रेजेंट है इसमें, ठीक है। बाकी आपका पीछे सल्फेट ग्रुप लगा हुआ है। प्रॉपर्टीज की अगर हम बात करें, ठीक है, किसके, प्रोफ्लेविन के प्रॉपर्टीज या इसके गुण की अगर हम बात करें तो कैसा होता है, यह नारंगी लाल ठोस पाउडर होता है। कैसा होता है, नारंगी कलर का लाल ठोस पाउडर होता है, ठीक है। कैसा होगा, सॉलिड पाउडर होता है। दूसरा, यह गंधहीन होता है, मतलब इसमें स्मेल जो है आपकी नहीं आती, ठीक है, स्मेल नहीं आती है सूंघने पर किसी तरह की, ठीक है। थर्ड, यह पीने की पानी में घुलनशील होता है, यानी कि पानी में कैसा होता है आपका, सोल्यूबल होता है, ठीक है। पानी में डालने पर ये आसानी से घुल जाता है, क्या हो जाता है भी, आसानी से घुल जाता है, ठीक है। तो वाटर सोल्यूबल हो गया, ठीक है। थर्ड पॉइंट। फोर्थ क्या लिखना है, क्लोरोफॉर्म बाय ईथर में अघुलनशील, ठीक है। तो ये क्या है आपके क्लोरोफॉर्म और क्या है आपके ईथर है, ठीक है, जो कि आपके कार्बनिक सॉल्वेंट है या कार्बनिक विलायक है, तो इनमें कैसा होता है आपका अघुलनशील, ठीक है, इनमें आपका नहीं घुलता है, ठीक है, अघुलनशील, ठीक है। किसमें आपका क्लोरोफॉर्म और आपका ईथर, इनमें आपका नहीं घुलता है, क्या आपका प्रोफ्लेविन, ठीक है। रख रखाव की अगर हम बात करें, स्टोरेज मतलब इसको कैसे स्थान पर रखना चाहिए, कहाँ पर इसको रखा जाता है मोस्टली, तो कह रहा है यह प्रकार से प्रभावित होती है, ठीक है। किससे प्रभावित होती है, प्रकार नहीं, यहाँ पर क्या होगा, प्रकाश होगा, ठीक है। क्या होगा आपका, प्रकाश, ठीक है। तो ये किससे प्रभावित होती है, प्रकाश से प्रभावित होती है। यह आर्द्रता ग्राही है, ठीक है। कैसी है, आर्द्रता ग्राही, मतलब अगर इसको नम स्पेस में रखा जाएगा या नमी वाले स्थान पर रखा जाएगा तो ये नमी को क्या कर लेती है, ग्रहण कर लेती है, सोख लेती है, ठीक है। इसलिए यह प्रतिरोधक बर्तनों में रखी जाती है। कैसे बर्तनों में रखी जाती है, प्रतिरोधक बर्तनों में रखी जाती है, मतलब ये किसी से क्रिया ना करे ऐसे बर्तनों में रखी जाती है। उपयोग की अगर हम बात करें, ठीक है, क्या कुछ इसके उपयोग है, यूजेज है, कहाँ कहाँ पर इसका उपयोग होता है, तो उपयोग चोट को ठीक करने में, ठीक है। मान लो अगर आपके कहीं चोट लग गई है तो उसमें क्या करना है, आपको एंटीसेप्टिक लेना है। कौन सा, प्रोफ्लेविन, ठीक है। क्या, प्रोफ्लेविन एंटीसेप्टिक लेना है, प्रोफ्लेविन एंटीसेप्टिक, ठीक है। तो चोट को क्या करने में, ठीक करने में, यह है मुंह, कान, गला व चर्म स्किन के इन्फेक्शन को दूर करने में सहायक होता है, ठीक है। जैसे मुंह हो गया, कान, गला व चर्म स्किन के इन्फेक्शन को दूर करने में भी सहायक होता है। कौन सा आपका, प्रोफ्लेविन एंटीसेप्टिक। यह ग्राम पॉजिटिव व ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया के प्रतिकारक है, यानी कि दोनों प्रकार के बैक्टीरिया, जो आपका ग्राम पॉजिटिव हो या आपका ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया हो, इन दोनों के प्रति क्या है, ये कारक है, ठीक है। यानी कि दोनों में ये अपना असर दिखाता है या दोनों प्रकार के बैक्टीरिया को ये किल कर सकता है, ठीक है, ग्राम पॉजिटिव या ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया हो।
तो ये दोनों के प्रति कैसे होते हैं, कारक होते हैं, ठीक है, किसके, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया के प्रति, ठीक है, ग्राम पॉजिटिव और ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया, ठीक है। तो ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया की अगर हम बात करें, ग्राम धनात्मक बैक्टीरिया की बात करें, तो ये आपके बे बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है। कौन से बैक्टीरिया होते हैं, जो ग्राम अभिरंजक परीक्षण में क्रिस्टल वायोलेट, ठीक है, किससे, ग्राम अभिरंजक रंजक परीक्षण में क्रिस्टल वायोलेट, ग्राम अभिरंजक परीक्षण में क्रिस्टल वायोलेट रंग से, ठीक है, किससे, क्रिस्टल वायोलेट नाम के रंग से रंगे जाने पर रंग को पकड़ लेते हैं, ठीक है। इस वाले रंग से अगर रंगोगे, क्रिस्टल वायोलेट नामक रंग से रंगे जाने पर, क्या करने पर, रंगे जाने पर ये रंग को क्या कर लेते हैं, पकड़ लेते हैं, यानी कि ये रंग जाते हैं आसानी से, ठीक है। क्या हो जाते हैं, रंग जाते हैं। कौन से, क्रिस्टल वायोलेट नामक रंग से अगर रंगोगे आप इनको तो क्या हो जाएंगे, ये रंग को पकड़ लेंगे या रंग जाएंगे, ठीक है। तो ये आपके क्या हो जाते हैं, ये आपके होते हैं ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, ठीक है, जिन्हें हम ग्राम धनात्मक कहते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएंगे आपके ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया और नीले या जामुनी हो जाते हैं, ठीक है। रंग को पकड़कर कैसे हो जाएंगे ये, रंग को पकड़कर आपके नीले या जामुनी रंग के हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं, नीले या जामुनी रंग के हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएंगे आपके ग्राम पॉजिटिव, ठीक है। ग्राम अभिरंजक परीक्षण में, ठीक है, कौन से में, ग्राम अभिरंजक परीक्षण में क्रिस्टल वायोलेट नामक रंग से रंगा जाता है, तो ये उस रंग को पकड़ लेते हैं और उस रंग को पकड़ने के बाद ये कैसे हो जाते हैं, नीले या जामुनी रंग के हो जाते हैं, ठीक है। ये क्या हो जाएगा आपका ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया, ठीक है। ग्राम निगेटिव की अगर हम बात करें, ठीक है, किसकी, ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया की अगर हम बात करें तो क्या होता है, ये ग्राम अभिरंजक परीक्षण में क्रिस्टल वायोलेट नामक रंग से रंगने पर ये उस रंग को नहीं पकड़ते हैं, ठीक है। ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया क्या करते हैं, क्या करते हैं ये ग्राम अभिरंजक परी अभिरंजक परीक्षण में, ग्राम अभिरंजक परीक्षण में क्रिस्टल वायोलेट रंग से, कौन से रंग से, क्रिस्टल वायोलेट रंग से अगर इनको रंगोगे, वायोलेट रंग से रंगने पर, रंग से रंगने पर ये रंग को नहीं पकड़ते हैं, ठीक है, ये रंग को नहीं पकड़ते हैं।
ठीक है, क्या करते हैं ये? रंग को नहीं पकड़ते हैं, ठीक है। कौन से? क्रिस्टल वायलेट रंग से अगर इनको रंगोगे तो ये उस रंग को नहीं पकड़ते हैं। जब रंग को नहीं पकड़ेंगे तो ये कैसे होंगे? ये रंगहीन ही रहते हैं। कैसे रहते हैं? रंगहीन ही रहते हैं, ठीक है। कैसे रहते हैं? रंगहीन ही रहते हैं, ठीक है। तो इन दोनों प्रकार के बैक्टीरिया जो कि आपका ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव होता है, ठीक है, इन दोनों के प्रतिकारक कौन सा होता है आपका? फ्लेविन एंटीसेप्टिक। क्या होता है आपका? प्रोफ्लेविन एंटीसेप्टिक जो है इन दोनों के प्रति कारक होता है, ठीक है, प्रोफ्लेविन एंटीसेप्टिक, ठीक है। तो ये तो था आपका प्रोफ्लेविन एंटीसेप्टिक, एक ड्रग है, एक मेडिसिन है जिसके बारे में हमने जाना था, केमिकल फार्मूला क्या था उसका, रख रखाव क्या था, यूज क्या है उसका, ठीक है, और उसके कुछ प्रॉपर्टीज हैं, गुण है वो क्या है, ठीक है। तो ये आपको शॉर्ट में लिख देना है, ठीक है। शॉर्ट क्वेश्चन में अगर आपसे पूछा जाए तो बस इतना ही लिख देना और आपका जो है शॉर्ट आंसर तैयार हो जाएगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए thanks for watching and share the video. और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। साथ ही पास में लगा बेल आइकन दबा दें जिससे कि सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे, ठीक है। Thank you.